Hi friends, welcome to Abida's kitchen. आज हम बनाने वाले मशरूम की एक ऐसी यूनिक रेसिपी जो इससे पहले आपने कभी नहीं खाई होगी। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर बनाते हैं आज की cheesy mushroom की रेसिपी।
तो जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने लिए हैं ये बटन मशरूम्स और पैकेट में इक्वल साइज़ के तो नहीं मिले हैं, देखिए कुछ छोटे हैं कुछ बड़े हैं, तो ये साइज़ तो परफेक्ट है, बस कुछ छोटे भी होते हैं तो ज़्यादा छोटे मशरूम हम अवॉइड करेंगे। तो सिंपली हमें इस तरह से मशरूम का डंठल निकालना है और इस तरह से हम सारे मशरूम के डंठल निकालेंगे पहले। तो लीजिए सारे मशरूम के डंठल तो मैंने निकाल दिया और अब हम इसको इस तरह से चम्मच की सहायता से अंदर इसकी थोड़ी जगह बनाएंगे। मशरूम बहुत डेलिकेट, मतलब बहुत ही सॉफ्ट होते हैं, तो बिल्कुल हल्के हाथों से इस तरह से हम इसके अंदर थोड़ा सा स्पेस बनाएंगे। स्पेस इसलिए कि हम जो फिलिंग इसमें भरें वो ज़्यादा से ज़्यादा इसमें आ सके। तो बस इसको हल्का सा चम्मच से इस तरह से घुमाना है। बहुत सॉफ्ट होता है, आराम से निकल के आता है और उसी तरह ये बहुत सॉफ्ट है तो फट भी सकता है। तो आप बिल्कुल हल्के हाथों से करेंगे तो ये इस तरह से निकल आएगा। तो इसी तरह से हम अपने सारे मशरूम्स को खाली कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये सारे रेडी हो गए हैं। तो इसकी स्टफिंग बनाते हैं। तो एक पैन ले लेंगे और उसमें हम एक बड़ा चम्मच भर के डाल देंगे ऑयल। ज़्यादा ऑयल नहीं डालेंगे हम इसमें क्योंकि cheesy mushroom बना रहे हैं, चीज़ भी ऐड करेंगे हम उसमें, तो ऑयल थोड़ा कम ही रखेंगे। और इसमें हम डाल देंगे तेल के गर्म होते ही अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची। मिर्च आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो हमें इसका कच्चापन दूर होने तक इसको फ्राई करना है, यानी कि थर्टी टू वन मिनट तक हम इसको फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम पे। तो जैसे ही हमारे ये अच्छे से सौटे हो जाएंगे ऑयल में, हम इसमें ऐड कर देंगे प्याज। तो यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ की प्याज ली है जिनको बारीक बारीक काट लिया है। तो प्याज को भी हमें ज़्यादा गोल्डन नहीं करना है, हल्का सा गुलाबी होने के बाद जो थोड़ा सा उसमें कलर आएगा ना गोल्डन सा, बस हमें उतना ही प्याज को फ्राई करना है। तो ये देख सकते हैं आप, प्याज भी हमारा ऑलमोस्ट तैयार है। तो प्याज तैयार है हमारा और अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। तो एक मीडियम साइज़ का टमाटर है जिसे बारीक काट के ले लिया है मैंने। तो इसे इसमें डाल के अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
और अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ स्पाइसेस। तो सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ salt. तो यहाँ पे हाफ़ अ टीस्पून हम इसमें salt ऐड करेंगे। और अब हम डालेंगे हल्दी पाउडर। तो हाफ़ टी स्पून डाला है हल्दी पाउडर और red chilli powder. तो half teaspoon red chilli powder डाला है और हाफ़ टी स्पून इसमें हम डालेंगे जीरा पाउडर। इन सभी को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो अब हमें इसे तब तक पकाना है जब तक जो हमारे टमाटर हैं वो अच्छे से गल नहीं जाते हैं। तो इसको हम ढक कर पकने के लिए रख देंगे जब तक हमारे जो टमाटर हैं वो अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं। तो ये देखिए टमाटर हमारे बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं, मसाला हमारा बहुत बढ़िया से फ्राई हो गया है, देख सकते हैं आप बिल्कुल बढ़िया से मैश हो रहा है ये। अब इस स्टेज पे हम इसमें ऐड करेंगे खूब सारा धनिया और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो स्टफिंग हमारी तैयार हो गई है। अब हम इसमें लास्ट ingredient ऐड करेंगे और वो है चीज़। तो यहाँ पे मैंने एक processed cheese cube ली है। आपके पास जो भी चीज़ अवेलेबल हो आप वो ले सकते हैं, वन फोर्थ कप के करीब। तो इसे अच्छे से इस तरह से हमें इसे घिस के पूरी चीज़ को शेड करके इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो देखिए हमारी बहुत ही बढ़िया क्रीमी सी स्टफिंग जो है तैयार हो गई है। तो स्टफिंग रेडी है हमारी, इसे निकाल लेंगे, थोड़ा सा ठंडा करेंगे और उसके बाद हम इसको फिल करेंगे अपने मशरूम्स में। तो स्टफिंग ठंडी हो गई है हमारी और इस तरह से मशरूम लेंगे और इसमें जितनी स्टफिंग आ सकती है उतनी हम इस तरह से सभी मशरूमों में स्टफिंग को फिल कर लेंगे। ये देखिए ऐसे ओवर नहीं करना है। ये देखिए हमने इसके अंदर जो स्पेस बनाया था उससे काफ़ी स्टफिंग हमारी एक मशरूम में आ पा रही है। आप देख सकते हैं मीडियम साइज़ के मशरूम में भी कम से कम एक से डेढ़ चम्मच स्टफिंग आ रही है हमारी। तो बहुत अच्छा फ्लेवर हमें मिलने वाला है। ये रेसिपी बहुत ही delicious है। मैं घर में जब भी बनाती हूँ तो ये बचती ही नहीं है। तो आप भी एक बार ट्राई करेंगे तो देखेंगे कि आपके घर वाले भी इसको बहुत पसंद करेंगे। तो ये तो रेडी हो गए हमारे मशरूम्स। और ये जो मसाला हमारा बच गया है ना, तो जो मशरूम का जो हमने डंठल और बाकी चीज़ों में निकाला था ना, हम उसके साथ इसको फ्राई करके इसकी ग्रेवी भी बना सकते हैं। बट आज हम ग्रेवी वाला नहीं, हम सूखा ही बना रहे हैं। तो इसके ऊपर अब हम लगाएंगे चीज़। तो चीज़ को ग्रेट कर लिया है मैंने और इसके ऊपर हम चीज़ स्प्रेड करेंगे।
तो इस तरह से सभी मशरूमों को हम अच्छे से चीज़ से कवर कर देंगे। तो ये रेडी है और अब हम इनको हल्का सा फ्राई करेंगे। तो उसी पैन को मैंने दोबारा ले लिया है और इसमें हम एक बड़ा चम्मच करीब डाल देंगे बटर। आप चाहें तो ऑयल में भी कर सकते हैं, पर बटर में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, तो इसके लिए मैंने यहाँ पे बटर लिया है। तो ये देखिए बटर हमारा मेल्ट होना शुरू हो गया है। इसको एक बार अच्छे से पूरे पैन में फैला लेंगे और आप फ्लेम को करेंगे बिल्कुल लो, क्योंकि अभी हमें अपने जो मशरूम्स हैं उनको इसमें प्लेस करना है, तो फ्लेम हाई नहीं रखेंगे। लो फ्लेम पे फटाफट से पहले हम अपने मशरूम्स को प्लेस कर देते हैं पैन के अंदर। तो लीजिए मशरूम प्लेस हो गए हैं और अब हम इसे ढक के सिर्फ पाँच मिनट के लिए हम इसको मीडियम फ्लेम पे फ्राई होने देंगे। ये देखिए पाँच मिनट के बाद हमारे मशरूम रेडी हैं और हम गैस को ऑफ़ कर देंगे। ये देखिए बहुत ही बढ़िया दिख रहे हैं, delicious खुशबू ले पाते हैं आपको तो पता चलता बहुत ही delicious खुशबू आ रही है। चलिए फटाफट से इसकी प्लेटिंग कर देते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, cheesy mushroom बनके तैयार है हमारे। बस इसे गार्निश करेंगे हम हरे धनिए के साथ में।
तो देखा फ्रेंड्स आपने, ये कितनी simple recipe थी लेकिन कितनी delicious बनी है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट में मुझे बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं फिर किसी और रेसिपी में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा।